हेलो दोस्तों, एक बार फिर स्वागत है आपका आपके ही YouTube channel Siddharth online coaching में। हम लोग पढ़ रहे हैं बीएससी सेकेंड ईयर के लिए इसका फर्स्ट पेपर का third unit polarisation of light, और इसमें सेकेंड लास्ट, इसका जो सेकेंड लास्ट हेडिंग है वो Laurent half shade polarimeter. तो half shade polarimeter क्या होता है, इंपॉर्टेंट टॉपिक है ये और एग्जाम में आने की प्रबल संभावनाएं हैं। तो Laurent's half shade polarimeter की बात करें तो ये एक इंस्ट्रूमेंट है, एक डिवाइस है जिसका यूज किया जाता है मेजरमेंट करने के लिए optical rotation को। और optical rotation किसका मेजर किया जाएगा, optically active substances का। जो कुछ स्पेशल सब्सटेंस होते हैं जो आ, किसी भी लाइट को इंसिडेंट होने पर उनके वाइब्रेशंस को कुछ एंगल पे रोटेट कर देते हैं, उन्हें कहा जाता है optically active substance, जो प्रीवियस लेक्चर में हम लोग पढ़ चुके हैं। तो Laurent half shade polarimeter क्या होगा, ये होगा it is used to measure या it is an instrument to measure optical rotation of optically active substances. अब उसके बाद इसका पूरा पढ़ना है हमें कंस्ट्रक्शन और वर्किंग। तो फिलहाल सबसे पहले बात करते हैं कंस्ट्रक्शन, इसकी बनावट कैसे होगी। तो सबसे पहले इसमें दो निकोल प्रिज्म लिए जाएंगे, एक निकोल प्रिज्म है N1 और दूसरा निकोल प्रिज्म है N2। N1 और N2 दो निकोल प्रिज्म हो गए। निकोल प्रिज्म एक जो फर्स्ट है N1 उसे यूज किया जाएगा पोलराइजर की तरह, और दूसरा जो निकोल प्रिज्म है N2 उसे यूज किया जाएगा एनालाइजर की तरह। पूरे कंस्ट्रक्शन की बात करें तो शुरुआत में ये है मोनोक्रोमैटिक लाइट सोर्स, या फिर कहें तो ये रहेगा सोडियम लैंप यूज किया जाएगा। तो सोडियम लैंप यूज किया जाएगा, यहाँ से मोनोक्रोमैटिक लाइट यहाँ से प्रोड्यूस होके ये आगे की ओर ट्रेवल करेगी और इस कॉन्वेक्स लेंस पे, कॉन्वेक्स लेंस एल पे जब इंसिडेंट होगी तो ये लाइट को यहाँ से कर देगा पैरेलल। अब ये पैरेलल लाइट आगे की ओर ट्रेवल करेगी। तो जब ये लाइट आगे की ओर ट्रेवल करेगी तो निकोल प्रिज्म N1 पर इंसिडेंट होगी, और जब लाइट निकोल प्रिज्म पर इंसिडेंट होती है तो निकोल प्रिज्म क्या काम करता है, एक ही इस बीम की बात करें अगर, तो इसके अंदर जब लाइट ट्रेवल करती है तो निकोल प्रिज्म इस बीम को, इंसिडेंट लाइट को, या फिर जिसे कहा जाए अनपोलराइज्ड लाइट को, ऑर्डिनरी लाइट को दो बीम्स में स्प्लिट कर देता है। एक बीम तो होती है ओ रे जिसके वाइब्रेशंस होते हैं परपेंडिकुलर टू द प्लेन, और दूसरा होता है ई रे जिसके वाइब्रेशंस होते हैं पैरेलल टू द प्लेन. तो इस प्रकार से ये लाइट जो है, ये पोलराइज्ड लाइट हमें बाहर मिल गई। तो पोलराइज्ड लाइट हमें मिल गई, तो जो डिवाइस अनपोलराइज्ड लाइट को पोलराइज्ड लाइट में बदलने के लिए यूज की जाती है उसे कहा जाता है पोलराइजर। तो ये निकोल प्रिज्म जो फर्स्ट निकोल प्रिज्म N1 है वो एज अ पोलराइजर यूज किया जा रहा है। इसके बाद एक डिवाइस यूज किया गया है half shade device.
या फिर Laurent द्वारा इसे इन्वेंट किया गया, इसी वजह से इसका नाम है Laurent's प्लेट। तो इसे कहेंगे half shade device और या फिर कहेंगे Laurent's प्लेट। इसका कंस्ट्रक्शन ये अगर दिख रहा हो कि रेक्टेंगुलर है तो रेक्टेंगुलर ये रहेगा नहीं, इस प्रकार से ये सर्कुलर रहेगा। और सर्कुलर भी half shade device का मतलब ये है कि इसका दोनों भाग जो है, इसका हाफ, ये जो सेमी सर्कल है और ये सेमी सर्कल है दोनों, तो एक जो है वो बना हुआ है दूसरे मटेरियल का और दूसरा दूसरे मटेरियल का रहेगा। पहला जो है मान लिया गया वो है quartz क्रिस्टल का, पॉजिटिव जो क्रिस्टल है, पॉजिटिव क्रिस्टल है, और ये हो गया quartz, और दूसरा वो जो है वो हो गया ग्लास प्लेट। तो आधा भाग जो है ग्लास प्लेट से बना हुआ है और आधा भाग इसका बना हुआ है quartz प्लेट से। दोनों को मिला के जो ये डिवाइस बना हुआ है, जो प्लेट बना हुआ है, उसे कहेंगे half shade device या फिर कहेंगे Laurent's प्लेट। इसे बीच में ऐसे प्लेस कर दिया गया है, तब लाइट इसमें quartz में से भी पास होगी आधी लाइट और आधी लाइट यहाँ पे ग्लास में से भी पास होगी। तो आधी आधी लाइट दोनों में पास होने की वजह से इसका उपयोग इसलिए किया जाता है ताकि जो लाइट यहाँ पे इस ट्यूब पे पड़े वो दोनों में से सेम इंटेंसिटी होते हुए पूरा का पूरा ये जो सर्किल फॉर्म कर रहा है पूरा का पूरा सेम इंटेंसिटी से लाइट इस लिक्विड पे पड़े। तो अभी इसका पूरा कंस्ट्रक्शन, पूरा वर्किंग और पूरा ये कैसे काम करेगा, कैसे इसे बनाया जाएगा, क्या इसका यूज है, सिग्निफिकेंस है, ये सब बातें हम लोग पढ़ेंगे half shade device के बारे में। तो ये N1 हो गया निकोल प्रिज्म जिसे पोलराइजर कहा गया, उसके बाद यूज किया गया half shade device, और इसी डिवाइस को यूज करने की वजह से पूरा नाम इसका half shade polarimeter. अब उसके बाद एक हॉलो ट्यूब है, सर्कुलर ट्यूब है जिसका डायमीटर ज़्यादा है और लार्ज डायमीटर का एक हॉलो सर्कुलर ट्यूब ले लिया गया। इसमें जब जिसका भी जिस भी सॉल्यूशन का हम लोग optical rotation फाइंड करना होगा, जिसका भी optical rotation फाइंड करना होगा, उस सॉल्यूशन को इस विलयन को ये दोनों एंड्स पे ये ओपन हो सकता है, इसे खोल के इसमें विलयन भर दिया जाएगा और इस प्रकार से सॉल्यूशन विलयन को भरेंगे कि इसमें एयर बबल प्रोड्यूस ना हो। अगर by chance air bubble produce हो भी गए थोड़े बहुत तो वो इसमें आके एडजस्ट हो जाएंगे इधर पे। तो इस वजह से ये इस प्रकार का स्ट्रक्चर दिया गया है दोनों साइड, तो ये एयर बबल इसमें एडजस्ट हो जाएगा। बाकी हम लोग कोशिश करेंगे कि ये जो सॉल्यूशन भरा हुआ उसमें एयर बबल प्रोड्यूस ना हो। तो ये हॉलो ट्यूब हो गया और ट्यूब क्या होगा, कंटेनिंग सॉल्यूशन, जिसमें सॉल्यूशन भरा जाएगा। कौन सा सॉल्यूशन भरा जाएगा, जिसके जिसका optical rotation, जिस भी सॉल्यूशन का, जिस विलयन का ऑप्टिकल सॉल्यूशन, optical rotation हमें फाइंड करना है, उस सॉल्यूशन को, उस विलयन को इसमें भर लिया जाएगा। अब ये क्या करेगा, लाइट को जितना रोटेट कर देगा, लाइट को जितना रोटेट किया जाएगा उसे मेजर किया जाएगा एनालाइजर के थ्रू। एनालाइजर क्या करता है, एनालाइजर यू इससे पहले भी लाइट की इंटेंसिटी को चेक करने के लिए एनालाइजर का यूज किया गया था, क्योंकि अगर दोनों का प्रिंसिपल सेक्शन एक दूसरे के परपेंडिकुलर रहेगा तो लाइट यहाँ पे मिल रही थी, कुछ भी लाइट नहीं मिल रही थी, जिसकी लाइट की इंटेंसिटी थी वहाँ पे जीरो, मिनिमम इंटेंसिटी के साथ वहाँ पे लाइट की इंटेंसिटी थी जीरो, जिसे कहा गया नो लाइट। इसे हम लोग optical rotation में पढ़ भी चुके हैं पिछले लेक्चर में। तो अगर लाइट को ये रोटेट कर दे रहा है, ये जो सॉल्यूशन भरा गया लाइट को रोटेट कर दे रहा है, तो शुरुआत में अगर बात करें, अगर ये खाली है, शुरुआत में अगर ये खाली है तो ये लाइट जो है इंसिडेंट होगी इस पे, इस पे से यहाँ से कौन सी लाइट मिलेगी हमें, प्लेन पोलराइज्ड लाइट। जब ये प्लेन पोलराइज्ड लाइट दूसरे निकोल प्रिज्म मतलब जिसे एनालाइजर की तरह यूज किया गया उस पर इंसिडेंट होगी, तो दोनों के प्रिंसिपल एक्सिस जब एक दूसरे के परपेंडिकुलर कर दिए जाएंगे तो यहाँ पे लाइट की कोई इंटेंसिटी नहीं मिलेगी, उस जगह इसे फिक्स कर दिया जाएगा और यहाँ पे जो सर्कुलर स्केल है यहाँ पे टेलीस्कोप से देख के इसका रीडिंग नोट कर लिया जाएगा। अब उसके बाद जब इसमें ऑप्टिकल सॉल्यूशन भर दिया जाएगा या फिर ऑप्टिकल optically active substance भर दिया जाएगा जो कि लाइट को रोटेट कर रहा है, तो जब एक्टिव सब्सटेंस जो है वो या फिर उसका सॉल्यूशन इसमें भर दिया जाएगा तो वो लाइट को रोटेट करेगा। अब जब लाइट को रोटेट करेगा तो जब एनालाइजर से देखा जाएगा वहाँ टेलीस्कोप में, तो जो एनालाइजर से लाइट पास हो रही है उसकी इंटेंसिटी जहाँ जीरो थी वहाँ अब जीरो ना होके कुछ ना कुछ लाइट की इंटेंसिटी हमें मिल रही है, मतलब ये लाइट के एक्सिस को कुछ ना कुछ वाइब्रेशंस के एक्सिस को रोटेट कर दिया। अब फिर से जीरो करने के लिए इसे रोटेट करना पड़ेगा, इसे रोटेट किया जाएगा अगर, तो रोटेट करने के बाद जितना एंगल रोटेट करने के बाद फिर से हमें जीरो इंटेंसिटी मिल जाएगी। तो दोनों एंगल दोनों के बीच का जो डिफरेंस है वो फिर सर्कुलर स्केल पे मेजर कर लिया जाएगा और वो मिल जाएगा हम लोगों के लिए optical rotation थीटा की वैल्यू। और फिर इससे फाइंड किया जा सकता है specific rotation S is equal to theta by L into C, जहां पे थीटा एंगल ऑफ रोटेशन हो गया, एल यहां से यहां तक लेंथ ऑफ ट्यूब हो गया और सी हो गया इसमें सॉल्यूशन का कंसंट्रेशन जो इसमें फिल किया गया, भरा गया। तो अब उसके बाद ये था पूरा इसका कंस्ट्रक्शन। अब हम लोग बात करते हैं इसके वर्किंग की। तो अगर वर्किंग की बात करें तो वर्किंग में मान लिया गया फिलहाल शुरुआत में ये जो एच है half shade device वो नहीं है। अगर half shade device नहीं है और ये जो ट्यूब है वो खाली है, अगर ट्यूब खाली है और ये half shade device नहीं है, एब्सेंट है, तो ये अगर नहीं है तो यहाँ से जो लाइट मिलेगी ये मिलेगी प्लेन पोलराइज्ड लाइट। जब दोनों का एक्सिस इस एन वन और एन, एन टू का एक्सिस जो है प्रिंसिपल सेक्शन एक दूसरे के परपेंडिकुलर हो जाएगा तो यहाँ पे मिलेगी लाइट की जीरो इंटेंसिटी।
अब उसके बाद इस कंडीशन को यहाँ फिक्स कर लिया गया, इस रीडिंग को नोट कर लिया गया। दूसरे कंडीशन में जब इसे optically active substance से भर दिया गया जो लाइट को रोटेट कर पा रहा है, तो अब उसके बाद भरने के बाद क्या हुआ, जब इस पे लाइट इंसिडेंट हो गई तो लाइट के वाइब्रेशंस को ये थोड़ा सा रोटेट कर दिया। तो रोटेट करने की वजह से यहाँ पे क्या हुआ कि यहाँ पे लाइट की कुछ ना कुछ इंटेंसिटी हमें एनालाइजर से मिलेगी, तो फिर एनालाइजर को रोटेट किया जाएगा। रोटेट जितना भी होगा वो सर्कुलर स्केल पे मेजर हो जाएगा और फिर टेलीस्कोप से इस बात को देख के उसे मेजर करके मतलब लाइट की इंटेंसिटी को जीरो कर देंगे और जितना इसे रोटेट किया गया उसे मेजर किया जा सकता है। लेकिन इस half shade device को यूज नहीं करने की वजह से बस एक दिक्कत आई कि जो आंख द्वारा देख रहे हैं, ओनली आई द्वारा देख रहे हैं, वो परफेक्ट का परफेक्ट जीरो नहीं हो पा रहा है, जिसकी वजह से क्या किया गया कि half shade device का यूज किया गया। तो क्योंकि आंख जो है पोजीशन को परफेक्टली उस पोजीशन पे फिट नहीं कर पा रही है जहां पे हमें कंप्लीट डार्कनेस मिले। तो इस पूरी बात को, इस पूरे वर्किंग को लिख दे रहे हैं कि अगर ये एब्सेंट है तब क्या कंडीशन होगी और क्यों ज़रूरत पड़ रही है इसकी। तो इसे देख सकते हैं कि वर्किंग में इसे लिख दिए कि let us suppose for a moment that the half shade device H is not present. तो half shade device मतलब laurent प्लेट इसमें से हटा ली गई, मान लिया गया कुछ समय के लिए वो है ही नहीं। फिर the position of Nicol N two is adjusted so that the field of view is completely dark when the tube T is empty. तो ट्यूब टी को एकदम खाली कर दिया गया, अभी कोई सॉल्यूशन इसमें नहीं भरा गया। तो इस एन टू को इस प्रकार एडजस्ट किया गया कि जो लाइट की इंटेंसिटी है, मतलब दोनों का प्रिंसिपल सेक्शन एन वन और एन टू का एक दूसरे के परपेंडिकुलर हो गया, इस वजह से लाइट की इंटेंसिटी हमें मिल रही है zero. In this position N2 is crossed with respect to N1, the reading of N2 is taken. Now the tube T is filled with the experimental solution. तो अब ट्यूब टी में जो सॉल्यूशन है वो भर लिया गया। This rotates the plane of polarization of light coming from N1 through some angle theta. तो मान लिया गया कि थीटा एंगल ये लाइट को रोटेट कर दे रहा है वाइब्रेशन, प्लेन ऑफ वाइब्रेशंस को, so that some light is transmitted by N2. Now N2 is rotated until the field of view again becomes dark and its reading is noted. तो पहली रीडिंग भी नोट कर ली गई। अब फिर से लिख, मतलब सॉल्यूशन भरने के बाद, सॉल्यूशन भरने के बाद जितना लाइट को वो रोटेट कर रहा है कुछ ना कुछ इंटेंसिटी मिलने लगी, उस इंटेंसिटी को जीरो करने के लिए एन टू को रोटेट किया गया और कितना रोटेट करने के बाद फिर से रीडिंग को दोनों को नोट कर लिया गया। This will happen when N2 has been rotated through the angle theta in the direction of optical rotation produced. Hence the difference of two reading of N2 gives the rotation of plane of polarization. तो यहाँ से हमें मिल गया rotation of plane of polarization, मतलब कितना optical rotation हुआ।
तो फिर एक इसमें बढ़ा दिया गया, एक और पॉइंट लिख दिया गया, requirement of half shade device. The above method of measuring the optical rotation is not accurate because the eye can't जज the position of complete darkness accurately. The field appears dark over considerable range when N2 is rotated. Hence, a pair of Nichols alone is not preferable in measuring optical rotation. तो अब उसके बाद क्या किया जाएगा, वो पूरा डिवाइस का, half shade device का डायग्राम बना के समझा जा रहा है। तो एक टाइप का प्लेट यूज करने से जो आई है वो जज नहीं कर पा रही है कंप्लीट डार्क पोजीशन को, इस वजह से आवश्यकता पड़ी हम लोगों को half shade device की। तो हाफ डेस, half shade device कैसे बनाई जाएगी, या फिर इससे पहले रिक्वायरमेंट इसकी क्यों पड़ी, क्योंकि एक प्रकार का जो प्लेट है वो उससे काम नहीं बन पा रहा है, आंख जो है वो उससे एक्यूरेट मेजर नहीं कर पा रही है या उसकी पोजीशन को मेजर नहीं कर पा रही। तो अब उसके बाद हमें half shade device की आवश्यकता पड़ी और ये कैसे बनाया जाएगा, दो सेमी सर्कुलर प्लेट्स को जोड़कर बनाया जाएगा। इस टाइप से मान लिया गया, ये हाफ सेमी सर्कल ये हो गया और ये हाफ सेमी सर्कल ये हो गया। तो इन दो circular plate, half circular plate ये हो गया, हाफ सर्कुलर प्लेट ये हो गया, दोनों को बीच से जोड़ दिया गया। तो ये जो है वो दो हाफ सर्कुलर प्लेट्स का कॉम्बिनेशन है। लिख दिए it is combination of half wave plate Q of quartz cemented to a semi circular glass plate. तो एक ये हो गया, मान लीजिए quartz का जो प्लेट हो गया, इसका नाम हो गया ए सी बी, ये ए सी बी हो गया। इसे प्रिंसिपल सेक्शन के पैरेलल इसे काट लिया गया और काटने के बाद इसका जो डायमीटर के अलोंग ए बी हो गया, इसे प्रिंसिपल सेक्शन के पैरेलल काट लिया गया। अब उसके बाद दूसरा जो ग्लास प्लेट है, दूसरा कौन सा है, ये ग्लास प्लेट है, इसका नाम है ए डी बी। इन दोनों को सीमेंटेड कर दिया गया, आपस में जोड़ दिया गया। अब जो quartz है, quartz है, इसका थिकनेस इस प्रकार से रखेंगे कि जो इनमें फेज डिफरेंस हो वो पाई का हो और पाथ डिफरेंस जो हो वो लेमडा बाई टू का हो। तो अगर लेमडा बाई टू का पाथ डिफरेंस होता है तो उसे कहते हैं हाफ वेव प्लेट, क्योंकि क्वार्टर वेव प्लेट और हाफ वेव प्लेट दोनों चीजें पढ़ चुके हैं। तो अगर path difference lambda by two का हो और फेज डिफरेंस पाई का हो तो वो कहा जाएगा हाफ वेव प्लेट। तो हाफ वेव प्लेट ये हो गया, मतलब जो quartz प्लेट होगा वो इस प्रकार से रहेगा, quartz प्लेट इस प्रकार से रहेगा कि जो ऑर्डिनरी और एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी रेज हैं उनके बीच जो फेज डिफरेंस हो वो पाई का हो, क्योंकि quartz जो है डबल रिफ्रैक्टिंग क्रिस्टल है। ये जब लाइट इसके ऊपर इंसिडेंट होती है तो उन्हें दो लाइट्स ओ रे और ई रे में स्प्लिट कर देता है। तो जो दो रे हैं वो ओ और ई रे के बीच जो फेज डिफरेंस होगा वो होना चाहिए पाई का, तो पाई का होगा। और ये पॉजिटिव क्रिस्टल है तो इसमें ऑर्डिनरी रे जो है वो फास्टर ट्रेवल करेगी in comparison of extraordinary ray.
और जो ये तो हो गया इसके थिकनेस की बात, इसका थिकनेस ऐसा रखा जाएगा कि जो फेज डिफरेंस होगा ओ और ई रे में वो होगा पाई का, और इसका थिकनेस इस प्रकार से होगा कि जितना लाइट ये एब्जॉर्ब कर रहा है, मतलब जितना लाइट quartz प्लेट एब्जॉर्ब कर रहा है उतना ही लाइट ग्लास प्लेट भी एब्जॉर्ब करना चाहिए। तो ग्लास प्लेट का थिकनेस इस प्रकार से रखा जाएगा कि जितना अमाउंट लाइट, जितना अमाउंट में लाइट को एब्जॉर्ब quartz, quartz प्लेट कर रहा है उतना ही ग्लास प्लेट भी करना चाहिए। इस प्रकार का इसका थिकनेस लिया जाएगा। इस पूरी बात को लिख भी दिए कि it is combination of half wave plate Q of quartz cemented to a semicircular glass plate. Thickness of quartz plate is such that it introduces a phase difference of pi between ordinary and extraordinary ray. The thickness of glass plate is such that it absorbs same amount of light as quartz plate. तो ये पूरा इससे बना लिया गया, ये बन गया half shade device या फिर कहें तो Laurent's प्लेट। तो अब जब ये Laurent's प्लेट बन गया तो इसे कहाँ रखा गया है, कहाँ इंट्रोड्यूस किया गया है, इसे रखा गया है पोलराइजर के बाद, मतलब N one first Nicol prism जो है एन वन पोलराइज, पोलराइजर की तरह एक्ट कर रहा है, उसके बाद यूज किया गया यहाँ पे। तो half shade device, ये एन वन मतलब फर्स्ट निकोल प्रिज्म जो पोलराइजर की तरह वर्क कर रहा है, इसके आगे ये इस प्रकार का डिवाइस रख दिया गया। इस प्रकार से half shade device को रख दिया गया। तो ये हो गया half shade device. इसका फ्रंट व्यू ये है, अगर इसे देखा जाए तो ये ऐसे रखा हुआ है, इसमें दोनों हाफ प्लेट quartz की एक प्लेट है और दूसरी हो गई ग्लास की प्लेट। इस प्रकार से ये quartz हो गया, ये हो गया ग्लास। या ऐसे बनाए तो इधर का जो सेमी सर्कुलर पार्ट है ए सी बी, ए सी बी ये हो गया quartz, और इधर का जो हाफ प्लाट है, हाफ पार्ट है वो हो जाएगा ए डी बी। तो ए डी बी जो सेमी सर्कुलर प्लेट है वो हो गया ग्लास प्लेट। तो दोनों का थिकनेस सब कुछ ये बना लिया गया। अब इसे प्लेस कर दिया गया यहाँ पर, ये प्लेस कर दिया गया, घुमा के इस टाइप से इसे यहाँ रख दिया गया। तो जो एन वन से हमें प्लेन पोलराइज्ड लाइट मिल रही थी, अब ये इस पर इंसिडेंट होगी। किस पर? इस प्लेट पर, half shade device पर इंसिडेंट होगी। अब लाइट इंसिडेंट होगी, मान लिया गया इसका सर्कल ओ है और इसके वाइब्रेशंस हो रहे हैं, इस टाइप से लाइट इंसिडेंट हो रही है इस पर, ग्लास प्लेट पर। तो अगर इसे पीछे की ओर बढ़ाएं तो ऐसे बढ़ा सकते हैं। तो ये वाइब्रेशंस, ये अगर ओ है तो मान लिया गया इधर की ओर वाइब्रेशंस हैं ओपी डायरेक्शन में, तो ओपी डायरेक्शंस में वाइब्रेशंस इसके वाइब्रेट करते हुए आगे की ओर प्रोपोगेट कर रहे हैं और फिर आगे की ओर हमें बाहर की ओर मिलेंगे जब लाइट इमर्ज करेगी, इसमें से बाहर निकलेगी। तो ये ग्लास में तो वाइब्रेशंस ओपी के अलोंग हो रहे हैं, लेकिन जब quartz क्रिस्टल पे लाइट इंसिडेंट होती है तो दो बीम्स में स्प्लिट होती है, एक तो होता है ओ रे और दूसरा होता है ई रे।
और यहाँ पे देखा जाए तो ओ रे जो है वो फास्टर ट्रेवल करती है, पॉजिटिव क्रिस्टल के केस में ओ रे फास्टर ट्रेवल करती है in comparison of E ray. तो फास्टर ट्रेवल करने के लिए क्या होगा कि जो ऑर्डिनरी रे है वो ट्रेवल करेंगी अलोंग ओ डी, तो अलोंग ओ डी हो गया ऑर्डिनरी रे और अलोंग ओ ए हो गया एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी रे। अब जब quartz क्रिस्टल से ये ओ रे और ई रे दोनों पास करेंगी तो ऑर्डिनरी रे जो है फास्टर ट्रेवल करेगी, तो फास्टर ट्रेवल करेगी और हम लोग quartz क्रिस्टल को लिए इस प्रकार हैं कि जो उनमें फेज डिफरेंस प्रोड्यूस होगा, फेज डिफरेंस प्रोड्यूस होगा वो होगा पाई का। तो पाई का फेज डिफरेंस अब ऑर्डिनरी रे में प्रोड्यूस होगा और ऑर्डिनरी रे में अगर पाई का फेज डिफरेंस प्रोड्यूस होगा तो ये लाइट जो इधर ट्रेवल कर रही थी या ये जो बीम इधर ट्रेवल कर रही थी, पाई डिग्री इसका अगर फेज चेंज हो तो ये लाइट इधर ट्रेवल करने लगी, तो ये कंपोनेंट इधर की ओर मूव करने लगा। तो अब अगर ये ई रे के लिए हो गया और ये हो गया ओ रे के लिए, इन दोनों का अगर रिजल्टेंट फाइंड किया जाए तो ये देखा जा रहा है इधर की ओर वाइब्रेशन हो रहा है। तो ये थीटा एंगल पे अगर इधर की ओर वाइब्रेट हो रहा था ग्लास प्लेट में, तो ये भी थीटा एंगल पे quartz प्लेट में इधर की ओर वाइब्रेशन होने लगा। ये एंगल हो गया थीटा, ये हो गया अगर क्यू मान ले इसे, तो ये हो गया ग्लास प्लेट में जो इमर्जेंट लाइट है उसके वाइब्रेशन से अलोंग ओ पी, और इसमें quartz क्रिस्टल में जो है उसके उसमें वाइब्रेशन है अलोंग ओ क्यू। तो वाइब्रेशंस अगर यहाँ से यहाँ तक देखें तो यहाँ बना सकते हैं, इस पॉइंट को लिख सकते हैं। ये P है तो इसे लिखा जा सकता है P डैश, और ये Q है तो इसे पीछे बढ़ा के लिखा जा सकता है Q डैश। तो जब लाइट इस पर इंसिडेंट हुई तो लाइट इंसिडेंट होने के बाद जो वाइब्रेशंस ग्लास में, ग्लास प्लेट में थे वो थे ओ पी के अलोंग या फिर कहें पी पी डैश के अलोंग। लेकिन जब quartz क्रिस्टल में लाइट इंसिडेंट हुई तो quartz crystal double refracting crystal है, वो लाइट को दो बीम्स में स्प्लिट कर दिया, एक हो गया ऑर्डिनरी रे, दूसरा हो गया एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी रे। तो extra ordinary ray along O A travel कर रही है और ordinary ray along O D propagate कर रही है, आगे की ओर बीम स्प्लिट होकर मूव कर रही है। तो ये quartz क्रिस्टल पॉजिटिव क्रिस्टल है, इसमें ऑर्डिनरी रे की वेलोसिटी ज़्यादा है, रिफ्रैक्टिव इंडेक्स कम है। तो वेलोसिटी जब इसका ज़्यादा है तो इसमें फेज डिफरेंस होगा। फेज डिफरेंस कितना हो गया, ये quartz क्रिस्टल लिया ही इस प्रकार से गया है कि उसमें जो फेज डिफरेंस होगा वो होगा पाई, क्योंकि ये half wave plate है। तो पाई फेज डिफरेंस होने की वजह से ये जो फेज चेंज हुआ जब, तो 180 पाई मतलब 180 का फेज चेंज होने की वजह से जो ओ रे इधर ट्रेवल कर रही थी वो हो गई इधर। इन दोनों का ऑर्डिनरी और एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी रे का अगर रिजल्टेंट फाइंड करें तो ये हो गया O Q. O Q direction में जब ये लाइट बाहर की ओर आएगी quartz क्रिस्टल में तो ओ क्यू डायरेक्शन में ये इसके वाइब्रेशन ओ क्यू डायरेक्शन में हो गए और इसके डायरेक्शन ओ पी डायरेक्शन में हो गए। अब इसमें चार कंडीशंस बनती हैं।
तो चार कंडीशन क्या बनती हैं, अगर N2 जो है इसके डायरेक्शन को, इसके एक्सिस को अगर OA के पैरेलल कर दिया जाए, OA के अलोंग कर दिया जाए, तो OA के अगर अलोंग करते हैं तो कुछ भाग इसमें से लाइट मिलेगी और कुछ भाग इसमें से लाइट मिलेगी, तो इक्वली पार्ट एलिमिनेट होगा, मतलब पूरा ये दोनों पार्ट जो है, दोनों जो इसका ये प्रकाशित होगा। बाकी अगर OP के अलोंग अगर इसे कर दिया जाए तो OP के अलोंग अगर करते हैं तो केवल ये वाला हिस्सा, मतलब प्लेट वाला जो हिस्सा है वो ही एल्यूमिनेट होगा। अगर इसके वाइब्रेशन इसे कर दिया जाए अलोंग OQ, तो OQ के अलोंग करते हैं तो ये केवल quartz वाला हिस्सा एलिमिनेट होगा और बाकी ये जो इस हिस्सा है ये डार्क रहेगा और यही प्रकाशित होगा, एलिमिनेट होगा, इल्यूमिनेटेड होगा। और अगर इसे COD के अलोंग कर दिया जाए तो पूरा का पूरा जो half shade device है वो डार्क ही हमें मिलेगा। तो चारों कंडीशंस को लिख लेते हैं और उसे बना लेते हैं। तो इस बात को यहाँ पे लिख दे कि if principal plane of analyser is parallel to OP, मतलब जो एनालाइजर, मतलब ये और ये, इन दोनों की बात करें तो इसका एनालाइजर का जो प्रिंसिपल प्लेन है अगर OP के अलोंग है, पैरेलल टू OP, तो पैरेलल टू OP है तो लाइट इसमें से क्या होगी, इस ग्लास OP के अलोंग इसमें से लाइट पास होगी, मतलब ग्लास के थ्रू तो लाइट पास होगी, लेकिन जो quartz क्रिस्टल है इसमें लाइट ऑब्स्ट्रक्ट हो जाएगी, इसमें से रुक जाएगी। तो अगर इसमें से लाइट रुक जाएगी तो ये डार्क प्रतीत होगा और ये इल्यूमिनेटेड प्रतीत होगा, इसमें से लाइट पास करेगी, प्रकाशित है मतलब ये ब्राइट नजर आएगा। तो इस प्रकार से डायग्राम बन जाएगा। ये जो quartz प्लेट है, ये quartz प्लेट जो है वो हो जाएगा डार्क और जो ग्लास प्लेट है वो हो जाएगा ब्राइट। दूसरे केस में, ये तो फर्स्ट केस हो गया, फर्स्ट केस में क्या हो गया कि if principal plane of analyser is parallel to OP. दूसरा, if principal plane of analyzer, principal plane PP is parallel, parallel किसके पैरेलल है, पैरेलल टू OP के पैरेलल था फर्स्ट केस में, अब कर दिए OQ के पैरेलल, OQ, तो OQ के पैरेलल अगर हो जाए तो लाइट कहाँ से पास होगी, तब लाइट पास होगी, then light passes through crystal, ये बात लिख लेंगे, then light passes through crystal and obstructed by glass plate. तो ग्लास प्लेट से लाइट नहीं पास करेगी, केवल क्रिस्टल से पास करेगी, और जब क्रिस्टल से लाइट पास करेगी तब कैसा डायग्राम बनेगा, इस प्रकार से डायग्राम बनेगा। अब क्या यहाँ पे हो रहा है, यहाँ पे ग्लास प्लेट से लाइट पास नहीं कर रही है, तो ये ग्लास प्लेट वाला जो पोर्शन हो गया ये हो गया डार्क, और ये जो quartz क्रिस्टल वाला पोर्शन हो गया ये हो गया ब्राइट।
दूसरी केस हो गई है। अब तीसरा कंडीशन रखते हैं इसमें, अगर जो principal plane of analyser is parallel to, अगर इसे कर दिया गया ए ओ बी के पैरेलल, तो थर्ड केस यहाँ पे लिख दिए, यहाँ पे if principal plane, principal plane is parallel to, किसके पैरेलल है, A O B, parallel to A O B. तो ए ओ बी के अगर पैरेलल है तो दोनों पोर्शंस में से कुछ कम इंटेंसिटी में लाइट पास करेगी, लेकिन दोनों में से ही लाइट पास करेगी। तो जो दोनों ये ग्लास प्लेट और quartz प्लेट हैं इक्वली एल्यूमिनेटेड होंगे, इक्वली ब्राइट होंगे। तो इस प्रकार से ये दोनों कैसे हैं, दोनों ब्राइट हैं और ये हो गए इक्वली ब्राइट, इक्वली ब्राइट। और थर्ड केस की अगर बात करें, थर्ड केस में क्या कह दिया गया कि अगर जो लाइट है, जो पैरेलल प्लेन है एनालाइजर का, उसे पैरेलल कर दिया जाए सी ओ डी, तो सी ओ डी के पैरेलल अगर कर दिया जाए तो कोई लाइट पास नहीं होगी। इस कंडीशन में इस प्रकार से डायग्राम बनेगा, पूरा पूरा डार्क रहेगा ये, तो कोई लाइट यहाँ पे हमें नहीं मिलेगी। ये पूरा इसका रिक्वायरमेंट था। तो अब इसके अलोंग ए ओ बी के अलोंग लाइट इस पे इंसिडेंट होगी और पूरा का पूरा ये ब्राइट रहेगा और पूरा optical rotation शो करने के लिए इस ट्यूब और निकोल प्रिज्म फर्स्ट के बीच में इसे प्लेस कर दिया गया। अब हम फाइंड करते हैं और पूरा sugar solution इस ट्यूब में भर लिया जाएगा। सबसे पहले ये पूरा अरेंजमेंट ज्यों का त्यों रखा जाएगा। पहले source, monochromatic light source, sodium lamp, उसके बाद लेंस, उसके बाद पोलराइजर, निकोल प्रिज्म जो वर्क करेगा पोलराइजर का, प्लेन पोलराइज लाइट यहाँ से देगा। इसके आगे रख दिया गया half shade device जो quartz और ग्लास प्लेट को मिलाकर बनाया गया। उसके बाद एक खाली सर्कुलर ग्ला, ग्लास ट्यूब है ये, या ये एक हॉलो ट्यूब है जिसमें हमें सॉल्यूशन भरना है। और उसके बाद एक एनालाइजर यूज किया गया। उसके बाद टेलीस्कोप से हम देखेंगे और इसमें लगाया गया सर्कुलर स्केल और वर्नियर की सहायता से इस पे कितना एंगल का रोटेशन हुआ, दोनों रीडिंग पहले और बाद की नोट करके दोनों को सब्सट्रैक्ट करके दोनों के बीच का एंगुलर रोटेशन फाइंड करके specific rotation फाइंड कर लिया जाएगा। तो अब हमें specific rotation sugar solution के लिए फाइंड करना है, तो लिख दिए determination of specific rotation of sugar solution. तो इसके लिए क्या करें, तो इसके लिए half shade जो डिवाइस है, Laurent's प्लेट जो था इस प्रकार से बनाए थे ए बी सी डी और ये था ओ, इसमें वाइब्रेशंस थे ओ पी के अलोंग और दूसरा ओ क्यू के अलोंग, ये हमें मिले थे।
तो अब अगर लाइट जो है ए ओ बी के अगर पैरेलल एक्सिस है तो पैरेलल एक्सिस अगर एनालाइजर की है तो जो इक्वली इल्यूमिनेट होंगे। तो फर्स्ट कंडीशन में क्या करेंगे, ये पूरा अरेंजमेंट रखने के बाद जब ट्यूब खाली है तो इस प्रकार से इस पे लाइट इंसिडेंट होगी ए ओ, और इसके बाद एनालाइजर को इस प्रकार से उसका जो एक्सिस है वो हो जाएगा पैरेलल ए ओ सी के, और पैरेलल हो जाएगा तो क्या होगा, ये इक्वली इल्यूमिनेट होगा, और इक्वली इल्यूमिनेट होगा तो ये पूरा जो ये पूरा इक्वली इल्यूमिनेट होगा, मतलब पूरा का पूरा कम ब्राइट होगा, लेकिन पूरा पूरा सर्कुलर प्लेट जो है एक समान ब्राइटनेस शो करेगा। और उस टाइम पे हम लोग सर्कुलर स्केल पर वर्नियर की सहायता से इसका रीडिंग नोट कर लिया जाएगा कि N2 की पोजीशन क्या है। अब उसके बाद इस जो ट्यूब है, ट्यूब में भर दिया जाएगा sugar solution. Sugar solution भरने के बाद sugar solution क्या करेगा, वाइब्रेशंस को रोटेट कर देगा। वाइब्रेशंस को थीटा डिग्री मान लिया गया, रोटेट कर दिया गया। तो रोटेट करने के बाद अब जो पहली कंडीशन थी अब वो वहाँ नहीं मिलेगी। उसके लिए क्या किया जाएगा, इस N2 को फिर से उसी ब्राइटनेस, ताकि दोनों इक्वल इल्यूमिनेट हो, उस कंडीशन में रोटेट किया जाएगा। तो जितना ये सॉल्यूशन लाइट के वाइब्रेशन को रोटेट किया होगा उतना ही अगर एनालाइजर को भी रोटेट कर दिया जाए तो फिर पहली वाली कंडीशन मिल जाएगी। तो N2 की पहली पोजीशन और N2 की दूसरी पोजीशन मिल गई जब ये इक्वली इल्यूमिनेट हो गया। तो अब दोनों पोजीशंस को नोट कर लिया गया, दोनों को सर्कुलर स्केल पे मेजर करके दोनों का डिफरेंस से हमें मिल गया, हमें मिल जाएगा यहाँ पर angular angle of rotation theta. इस बात को लिख भी दिए हैं कि N2 is first adjusted so that two halves are equally illuminated without sugar solution. Sugar solution is filled in tube and N2 adjusted for equally illuminated half. The solution rotates the plane of vibration of OP and OQ through same angle theta. Nicole N2 must be rotated. हाँ, क्योंकि ये अब रोटेट कर दिया sugar solution तो N2 को भी रोटेट करना पड़ेगा कि जैसा पहले ये इक्वली इल्यूमिनेट थे वैसे फिर हो जाए। तो वैसा करने के लिए थीटा एंगल जितना ये रोटेट किया है, मतलब जितना sugar solution रोटेट किया है वाइब्रेशंस को, उतना इसे भी रोटेट कर दिया जाए, तो उसे भी रोटेट कर दिया गया। Nicole N2 must be rotated through angle theta in direction of rotation produced, hence difference between two positions of N2 gives angle of rotation. तो एंगल ऑफ रोटेशन हमें मिल गया, तो हमें specific rotation फाइंड करना है। Specific rotation S is equal to होता है theta by L into C. L है लेंथ ऑफ द ट्यूब, तो लेंथ ऑफ द ट्यूब यहाँ लेंथ जो है डेसीमीटर में ले लिया जाएगा और C रहेगा इसके लिए concentration, concentration of solution gram per centimetre cube में, तो L हो जाएगा इन डेसीमीटर और C L is theta हो गया एंगल ऑफ रोटेशन, L हो गया इन डेसीमीटर और डेसीमीटर, और जो कंसंट्रेशन सी हो गया वो हो गया ग्राम पर सेंटीमीटर क्यूब। तो ये कंसंट्रेशन, ये तीनों चीजें प्लेस करके हम फाइंड कर सकते हैं specific rotation. तो नेक्स्ट हेडिंग हम लोगों की आती है बाई quartz polarimeter, तो उसके साथ मिलते हैं अगले वीडियो में। Thanks for watching.